फ़रवरी का मंथ और मेरी छत बगिया में सब्ज़ी की हार्वेस्टिंग फ्रेंड, टमाटर की तो जैसे भरमार ही हो रखी है छत बगिया में। ढेर सारे टमाटर डेली मेरी छत बगिया में निकल रहे हैं और ब्रोकली और पालक, ये तीनों चीज़ें तो इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में हैं कि काफ़ी बार मैं इनको हार्वेस्ट कर चुकी हूँ। और अब जो है फ्रेंड सब्ज़ी में ऐड हो गई है मटर, तो ये देखिए मटर भी खूब सारी है मेरी छत बगिया में। और ब्रोकली तो आपको दिख ही रही है, तीन तीन ब्रोकली एक साथ, और टमाटर और नींबू, नींबू भी जो है भरपूर हर हार्वेस्टिंग में मेरे दो से तीन नींबू ज़रूर होते हैं फ्रेंड। और ये देखिए ये भी बहुत सारा, ये भी देखिए ब्रोकली फिर से बहुत सारी। और डेली का जो है इस तरीके की हार्वेस्टिंग होती रहती है। साथ में मूली हो गई, मटर हो गई, पालक हो गई, अरबी हो गई। तो ये सारी सब्जियां जब आपको अपनी छत बगिया में मिलने लगे तो दिल क्यों ना खुश हो फ्रेंड। और ये इस तरीके से जो है आज फिर मेरी जो है हार्वेस्टिंग तो बने रहेगा वीडियो में। वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है। बीच-बीच में मैं कुछ ज़रूरी टिप्स भी आपको देती रहूँगी। तो ये देखिए फ्रेंड, हमेशा आपको टाइमली अपने प्लांट से जो है पुराने फलों को हार्वेस्ट कर लेना चाहिए, ताकि जो है प्लांट अपनी एनर्जी जो है नए फ्रूट्स बनाने में लगाएं, ना कि पुराने फ्रूट्स को ही पालने में लगाएं। तो इस तरीके से जो है जब आप पुराने फ्रूट्स हटा देते हैं तो प्लांट जो है और थोड़ा सा ग्रो होने लगता है और उस पर नए फ्रूट्स आने लगते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, मेरे लेमन देखिए एक ही बंच में जो है चार चार लेमन, और मन इतना ज़्यादा खुश इनको देख करके कि बहुत ही अच्छा लगता है फ्रेंड जब इस तरीके से मन गदगद हो जाता है अपने फल देख करके। और कभी मैंने सोचा भी नहीं था कि इस तरीके से जो है एक ही ब्रांच पर जो है पांच-पांच फल भी एक साथ लगते हैं, बट आज मेरे को खुद ब खुद देखने को मिल रहा है, वो भी छत बगिया में फ्रेंड। तो गार्डन से तो मुझे, प्लांट से तो मुझे पहले से ही प्रेम है और प्लांट प्रेमी तो मैं पहले से ही हूँ, लेकिन इस तरीके से रिजल्ट जो है आ, सोचती थी कि पता नहीं होता भी है या नहीं होता है। और तो लेकिन आज देखिए आप कितने सारे नींबू जो है मैंने हार्वेस्ट कर लिए और इनका बनेगा अचार। तो लेमन का अगर आपने नहीं देखा वीडियो कि कैसे मेरे लेमन के प्लांट पर इतने ज़्यादा फल और फूल आ रहे हैं, तो जा कर के आप देख सकते हैं Asha ki gardening में कि कैसे मेरे प्लांट पर इतने ज़्यादा फल और फूल आते हैं। और साथ ही में मैं ले ले रही हूँ यहाँ से कुछ बीन्स। तो बीन्स भी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में हो जाती है फ्रेंड मेरी छत बगिया में, और लगभग हमेशा पूरे साल भर जो है आप बीन्स की फसल ले सकते हो। तो अगर आपने अभी तक नहीं ग्रो करी है बीन्स तो आप अभी भी ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि अगर मैं दूसरी क्यारी में आपको दिखाऊंगी तो अभी मेरी जो है सिर्फ सैपलिंग्स ही निकल रहे हैं बीन्स के, और ये मेरी हार्वेस्टिंग भी हो ही रही है साथ ही साथ। तो जब तक मेरी ये फसल ख़त्म होती है तब तक मेरी दूसरी फसल शुरू हो जाती है। और यहाँ से मैं ले ले रही हूँ कुछ और टमाटर, और ये जो टमाटर हैं फ्रेंड ये बहुत ही टेस्टी है टमाटर, इतना खट्टा ये होता है। अगर इसका आप पेस्ट बना करके रख लो और थोड़ा सा जैसे एज अ मतलब खटाई भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत बहुत ही टेस्टी। और चटनी के लिए तो स्पेशली बहुत ही अच्छा है ये टमाटर, इसको भून के इसकी चटनी बना लो तो बहुत ही टेस्टी होती है।
और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में जो है लग रहे हैं मेरी छत बगिया पर टमाटर। और टमाटर भी एक ऐसी फ़सल है जो आप हमेशा बो सकते हो। तो अभी अगर आपने नहीं लगाया है टमाटर भी अपनी छत बगिया में तो आप लगा लीजिए टमाटर भी अभी और पाइए पूरे साल भर जो है टमाटर की फ़सल। और साथ ही में लग रहे हैं मटर और यहाँ से मैं ले ले रही हूँ कुछ मटर भी। तो मटर भी बहुत अच्छी क्वांटिटी में लग रहे हैं फ्रेंड। और जबकि मैंने ये सारे जो है आटा बैग्स में बोए हैं मटर, लेकिन बहुत अच्छा मुझे इनका रिजल्ट मिल रहा है। एक्चुअली मुझे, मैं चाह रही थी कि मैं गार्डनिंग में थोड़ा और इन्वेस्ट करूँ, लेकिन फिर मुझे लग रहा है कि मेरी शायद कुछ और प्लानिंग हो, मैं कुछ और इसको कुछ और तरीके से करना चाहूँ, तो फिर मैं थोड़ा सा रुक गई। और जितने मैंने ग्रो बैग्स मंगा रखे थे बस उतने ही मेरे पास हैं, और जो मैंने क्यारी बना रखी है उतनी है। लेकिन अगर मैं ज़्यादा एक्सप्लोर करती हूँ अपनी सब्जियों को तो मेरे पास जो है आटा बैग्स जो होते हैं तो फिर मैं उन्हीं में जो है इनको लगा लेती हूँ। और साथ ही में मैं यहाँ से एक और ब्रोकली ले ले रही हूँ। और गाजर देखिए फ्रेंड, गाजर के तो पत्ते तो बहुत ज़्यादा बड़े हो गए हैं। तो देखते हैं इसके रूट, ओ बहुत ही छोटा जो है अभी अभी जो है बिल्कुल भी डेवलप नहीं हुई है। तो अभी टाइम लगेगा इसको डेवलप होने में, because इसके जो इसने सारी एनर्जी मुझे लग रहा है अपनी लीव्स में लगा ली है, तो रूट अभी डेवलप नहीं हो पा रही है, अभी नहीं मैं निकालूंगी। मूली और गाजर के डेवलपमेंट की एक पहचान है फ्रेंड, जब ये इनकी रूट डेवलप होने लगती है तो ये थोड़ा सा मिट्टी से बाहर भी इनकी रूट दिखने लगती है, तो it means ये बहुत अच्छी सी जो है इसकी रूट डेवलप हो गई है। और अब आपको इसे हार्वेस्ट कर लेना चाहिए। और यहाँ पर मैंने थोड़ी गोल मूली जो मेरी थी, अगर आप मेरे रेगुलर व्यूवर्स होंगे तो आपने देखा होगा कितनी सारी मेरी गोल मूली जो है मेरी छत पर लग रही थी, तो उसके जो है मैंने एक दो प्लांट रहने दिए हैं, तो अब उन पर सीड आएंगे तो फिर मैं उनके सीड्स कलेक्ट कर लूँगी। और यहाँ से मैं ले ले रही हूँ थोड़ा धनिया, और धनिए के तो अपने घर के धनिए की तो बात ही कुछ और होती है फ्रेंड, खुशबू इतनी ज़्यादा होती है, बहुत अच्छा सब्जी में टेस्ट आ जाता है। तो धनिया भी एक ऐसी सब्जी है जिसे आप पूरे साल भर लगा सकते हैं। तो अगर आपने नहीं बोया अभी धनिया तो अभी भी आप धनिया बो सकते हैं और बहुत अच्छी ग्रोथ आपको मिले, बहुत अच्छा टेस्ट आपको अपने खाने में धनिया का मिलेगा। तो ज़रूर से बो लीजिए धनिया, और धनिया के लिए कोई अभी लेट नहीं हुई है और पूरे साल भर आपको मिलता रहेगा। और साथ ही में जो है मटर, तो खैर फ्रेंड मटर स्पेशली विंटर का ही, विंटर की ही सब्जी होती है। और अगर आप किसी दूसरे सीज़न में अगर बोते हैं तो या तो आप किसी ऐसी ठंडी जगह में होने चाहिए जहाँ पूरे साल भर मटर चल जाए, अदरवाइज़ मटर तो सिर्फ विंटर्स में ही होते हैं, जो मेरा अभी तक पर्सनल एक्सपीरियंस है। और बाकी मुझे पॉली हाउस का तो मुझे नहीं पता, बट जो एक ऑर्गेनिक गार्डनिंग होती है, देखिए मेरी आज की सब्जियां, टमाटर देखिए, पालक देखिए, और साथ ही में ब्रोकली, नींबू देखिए, और बीन्स देखिए, मटर। तो देखिए फ्रेंड, अगर इतनी ऑर्गेनिक vegetables आपको घर पर मिल जाए तो फिर आपको मार्केट जाने की क्या ज़रूरत है। तो बस आज के लिए इतना ही फ्रेंड, होप सो आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और अगर वीडियो बहुत अच्छा लगे तो आगे तक भी शेयर करें friend. Thank you, bye, happy garden.